अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें। जनतंत्र और गणतंत्र। एक ही जनक से जन्मे या एक जैसे आचार विचार वाले और एक ही बोली बोलने वाले जनों के यायावर दल जनजाति कहलाए। कहीं स्थानीय रूप से बस जाने वाले जन जनपद के कर्ता हुए। तंत्र यानी शासन की विशिष्ट प्रणाली के लिए जन समूचे राष्ट्र के मनुष्य समूह को कहा गया। लोक यूँ तो स्वर्ग, पृथ्वी, पाताल और मानव जाति, सांसारिक व्यवहार आदि बहुत कुछ है, पर वर्तमान संदर्भ में उसका मतलब सिर्फ़ जनसाधारण है। जब सभी वयस्कों द्वारा जनसाधारण के चुने हुए प्रतिनिधि शासन का संचालन करें, अर्थात जब सत्ता जनता के हाथों में हो, तब शासन तंत्र को जनतंत्र या लोकतंत्र या प्रजातंत्र कहा जाता है। इसी में प्रभुसत्ता प्रतिनिधियों की संसद, यानी लोकसभा और राज्यसभा, तथा उनके द्वारा बनाए गए संविधान में रहती है। इस तंत्र में निर्णय बहुमत से होते हैं, लेकिन अल्पसंख्यकों के हितों का भी ध्यान रखा जाता है। इस शासन प्रणाली में सर्वोच्च पद पर चुना हुआ राष्ट्रपति होता है, जैसे भारत, फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका में। लेकिन नाम मात्र को राजा भी हो सकता है, जैसे वंशानुक्रम से इंग्लैंड में। आजकल प्रजातंत्र शब्द इसलिए कम प्रचलित होता जा रहा है कि इसमें प्रजा है। जब हमारा कोई राजा ही नहीं है तो हम प्रजा कैसे होंगे? गण माने समूह, जैसे देवगण, मित्रगण में। गणों या कबीलों की निजी राजनैतिक सामाजिक व्यवस्था पर आधारित स्वतंत्र राज्य गणराज्य कहलाते थे, जो बाह्य हस्तक्षेप पसंद नहीं करते थे। इनमें राजा और उसके वंशानुक्रम का कोई स्थान नहीं होता था। बस कोई सरदार चुन लिया जाता था जिसे आवश्यकता अनुसार बदला भी जा सकता था, अर्थात सत्ता समूह के हाथों में रहती थी। हमारे गणतंत्र में कुछ केंद्र शासित प्रदेशों के साथ कई बड़े छोटे राज्य हैं जो अनेक दृष्टियों से स्वाधीन होते हुए भी केंद्रीय सत्ता के अधीन हैं। इन राज्यों के प्रतिनिधि मिलकर निर्धारित अधिकारों वाले राष्ट्रपति को नियत अवधि के लिए चुन लेते हैं। इंग्लैंड में गणतंत्र नहीं है, वहाँ केवल जनतंत्र है। लीबिया में केवल गणतंत्र है, वहाँ जनतंत्र नहीं है। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका में जनतंत्र भी है और गणतंत्र भी। आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।